क्या आप भी उन लोगों में से हो जो पुलअप करने में स्ट्रगल करते हैं? क्या आपके दोस्त भी आपका मजाक उड़ाते हैं क्योंकि आप एक भी प्रॉपर पुलअप नहीं कर पाते? तो फिर नो वरीज़, क्योंकि इस वीडियो के बाद आप आराम से दस से पंद्रह pullups लगा लोगे। इससे पहले कि हम लोग वीडियो में आगे बढ़ें, ड्रॉप ए लाइक और सब्सक्राइब टू the channel अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। बॉडी वेट एक्सरसाइज में स्ट्रगल करना स्पेशली pullups में बहुत ही कॉमन है। अगर आपको ये सारे TIPS नहीं पता हो जो मैंने अभी बताने वाला हूँ। नंबर वन, हैंगिंग। आप सबसे पहले लटकना शुरू करो, हैंग करना शुरू करो। आ, मैं रिकमेंड करूँगा आप थर्टी सेकंड से शुरू करो और आप, आपका एम होना चाहिए कि आप सिक्सटी सेकंड्स तक हैंग करना सीखो। इससे आपकी ग्रिप स्ट्रेंथ स्ट्रांग होगी और आपके लिए पुलअप करना आसान होगा। Number two, jumping negatives. आप पुलअप बार के पास जाओ और आप नीचे कोई स्टूल रख सकते हो, उसमें खड़े होके आप जंप करके ऊपर जाओ और अपने आप को कंट्रोल करते हुए धीरे धीरे नीचे लेके आपको ऊपर जंप करके जाना है और नीचे अपनी बॉडी को कंट्रोल में लाना है। Number three, assisted pullups. अगर आपका कोई दोस्त है GYM में तो सबसे पहले तो you are lucky. <laughs> तो आपको क्या करना है, आपको पुलअप बार से हैंग करना है और अपने फ्रेंड को हेल्प के लिए बुलाना है। उसको कहना है कि आपके पैर को पकड़ के वो आपको ऊपर पुश करे और नीचे आपको खुद आना है। वो सिर्फ आपका positive portion of the exercise को वो हेल्प कर दे और नेगेटिव पोर्शन में आपको खुद से कंट्रोल करते हुए नीचे आना है। Number four is greasing the groove, जिसका मतलब होता है आप जितनी भी बार पुलअप बार के तरफ से गुजरो तो आपको एक पुलअप लगाना है कम से कम, या फिर आप एक भी पुलअप नहीं कर सकते हो तो आपको एक जंपिंग नेगेटिव करना है, जिससे आपकी प्रैक्टिस ज़्यादा होगी और आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी आसानी से आप पुलअप कर पाओगे। तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट TIPS जिसको फॉलो करने से आप pullups के नंबर्स बढ़ा सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछने के लिए आप मुझे instagram में टेक्स्ट कर सकते हो। instagram का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। Until next time, peace.